आपका बेटा शादी करने के लायक हो गया, कुछ काम करने के लायक हो गया है, बाजार करने लायक हो गया है, हा? ट्यूशन पढ़ने लायक हो गया, स्कूल जाने के लायक, कुछ काम करने के लायक हो गया, अभी तक नहीं था लेकिन अब लायक हो गया। तो यहाँ पर इस सेंटेंस को कैसे हम लोग बनाएंगे, आज का हमारा कॉन्सेप्ट यही है कि कुछ काम करने के लायक हो गए, क्योंकि हम लोग डेली स्पीकिंग में तो जरूर ही ऐसा सेंटेंस बोलते नहीं बोलते, बोलते हैं, इसको हम लोग बहुत आसानी से चुटकियों में बनाएंगे, देखते हैं ना। अब देखिए सबसे पहले इस सेंटेंस में हम लोग बनाएंगे कुछ काम करने के लायक होगा, तो सब्जेक्ट तो भाई किसी भी सेंटेंस में लिखा ही जाता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे। आफ्टर दैट कुछ काम करने के लायक हो गया है, परफेक्ट है भैया, तो हैज बीन एबल टू लगेंगे, हैज बीन एबल टू या have been able to, right. कुछ काम करने के लायक हो गया, has been able to, after that verb की फर्स्ट फॉर्म, राइट, और हम लोग जो कुछ भी पीछे रहेगा ऑब्जेक्ट, राइट। क्या करने के लायक हो गया, टू गो टू कम, ऐसे। तो आपका बेटा शादी करने के लायक हो गया। सबसे पहले हमको क्या लिखना होगा, सब्जेक्ट। तो इट मीन्स आपका बेटा, it means your son, right. Now next one has been able to, आपका एक ही बेटा है तो हम लोग लिखेंगे has been able to, has been able to, शादी करने के लायक हो गया, has been able to get marry, या सिंपली बस मैरी लिख सकते हैं, has been able to get marry, शादी करने के लायक हो गया है, राइट। मेरी बेटी किसी से बात करने के लायक हो गई, मेरी बेटी तो my daughter, my daughter has been, my daughter has been able to, has been able to, किसी से बात करने के लायक हो गई है, has been able to talk to anyone, talk to anyone, किसी से बात करने के लायक हो गई है। पप्पू सब्जेक्ट है भैया, पप्पू अब स्कूल जाने के लायक हो गया है, तो Pappu, Pappu has been, Pappu has been able to, has been able to कहाँ जाने, क्या करने के लायक हो गया है, स्कूल जाने के, has been able to go to school, अब का लिख देंगे now, Pappu has been able to go to school now. वह अब बाजार जाने के लायक हो गया, यहाँ पर स्कूल जाने के लायक हो गया, यहाँ पर बाजार जाने के लायक हो गया। कौन भाई, वह, तो he has been able to go to market, has been able to go to market now, okay. तुम अब कंप्यूटर चलाने के लायक हो गए हो, you has been, you has been able to computer चलाने के लायक होगा। You has been able to operate, operate means होता है चलाना, यहाँ पर ऑपरेट करने के लायक होगा। You has been able to operate computer, operate computer now, you has been able to operate computer now. मेरा बेटा, मेरा बड़ा बेटा जिम्मेदारी समझने के लायक हो गया है, तो बड़ा बेटा का होगा my elder brother, sorry my elder son, मेरा बड़ा बेटा has been, has been able to जिम्मेदारी समझने के लायक हो गया, हैज बीन एबल टू अंडरस्टैंड, या गेट भी लिख सकते हैं, अंडरस्टैंड जिम्मेदारी, responsibility, responsibility, right, responsibility, right. My elder son has been able to understand responsibility, ऐसी को ऐसे बोल सकते हैं, my elder son has been able to get responsibility, right.